Question number 15 ठीक है? दो तरीके से बना सकते हैं इसको एक तो हमें direct लिख रहा है कि 1 plus 10 square theta इसके बन्दे हमें लिख सकते हैं 6 square theta और 1 plus 4 square theta इसके बन्दे लिख सकते हैं 6 square theta फिर क्या होता गले इसके पर 6 square theta को हमें denominator में shift कर देखें तो यह बन जाएगा 1 upon cos square theta और जो कौशे की square theta है वो हो गया 1 upon sin square theta ठीक है? जो प्रूफ करके लाना है हमें उसमें सिर्फ sin का terms है cos का कोई term नहीं है तो यहाँ पर हमें cos के term को replace कर देंगे तो 1 upon cos square theta के बन्दे लिख लेंगे 1 minus sin square theta और यह sin square theta as it is फिर क्या होगा? 1 upon sin square theta से दोनों term को multiply कर देंगे तो sin square theta into 1 यह हो गया sin square theta minus sin square theta into sin square theta यह हो गया sin 4 theta यही group करना था में और यह आगया एक तो यह तरीका हो गया बनाने का ठीक है? या फिर अगर हम इसको method 2 पहले sin cos में convert कर लेते 1 plus 10 square theta into 1 plus cos square theta 1 plus 10 square के बदे लिखते sin square theta by cos square theta और यहाँ पे 1 plus cos square theta upon sin square theta और यहाँ पे लसिम लेते तो यह हो जाता cos square theta plus sin square theta upon cos square theta और यह हो जाता है यहाँ भी लसिम लेते तो यह बन जाता sin square theta plus cos square theta upon sin square theta यह cos square plus sin square हो गया एंटू साइन स्कॉर प्लस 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 यह भी हो गया बॉन अपॉन साइन स्कॉर थीटा तो हम लोग यहीं पर पहुंच जाते है ठीक है इसी जगा पर यह जाता वन अपॉन सब्सक्राइब करने से कम स्टेप में हो जा रहा है और साइन कर सकते हैं दोनों तरीका ठीक है और यह हमारा कोशन 50 भी कंप्लीट हो गया